अस्सलाम अलेकूम एबिवन वेलकम बैक तो माई चैनल कुकेट होम रमजान की आप सब को तहे दिल से मुबारक बाद आप सभी का रमजान बहुत ही अच्छे से गुजरे और सभी आपकी जायस नमनाएं और दुआएं खुबूल हो मैं रुमानाखार आप सब का वेलकम करती सब्यान बदल यह500त जीरा और दो द ससाथ लाल मिर्च इंको मेंने-क साथ ग्राइने और बन्वन घीज़क है और दो ससाथ मिर्च यह अप्टीसपूण में लिया है गर्म शानला 1 चैला यह फोर तीसपूम मिल्चिंट पायबर 1 तेबल स्पूम लिया है कश्मी दिरारं मिल्च 1 तेबल गुत फालेश साथ इस अफमेने रेट चिली पाबर फालेश कि डाएन जा स्कुल कषण अइया है तिड़ी नलेती करें टोड़ी अर पर मैंक एक कप दही इसे हैं, यह His पर स कुछा वश ने कर देख लें पानी निकल चुका है और अब मैं इसके अंदर चमच चलाओंगे और इसको भूनेंगे जब तक कि इसका क्लर चेंज नहीं होडाता है चिकन कडाई बनाना बहुत ही असान है और यह जटपट से बनकर तियार हो जाता है आप इस रमजान इसको ज़रूर ट्राय करें इंशाला आपको ज़रूर पसन आएगी रेसिपी अब मैं इसके अंदर रेट करें हूं 3 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसको भ हाई फ्लेंग पर ही भूनेंगे इसको हम चमच चलाते रहें और यहां पर तक्रीबन चाल से पांच मेंट हो जुके हैं मुझे इसको भूनते वे और यह देखें कितना अच्छे से हमारे चिकन का अकलर जो है चेंज हो गया है और अब हम इसके अंदर एड़ करेंगे दही थोड़ा थोड़ा करके एड़ करें पहले में स्टार्टिंग में टू टेबिल स्पून एड़ करें हूं और इसको भूनेंगे अच्छे से और फिर हम एड़ करेंगे बाकी का धरी तो टू टेबल स्पून एड़ करें आप और इसको अच्छे से भून लिया दोस्तों मैंन बीडेख सकते हैं उसका लेंग जाकर में आपर भी दे दूगे तो यह देखें अच्छे सब्वूनेंगे इसको कि अधर के अधर में पायों तुमाटर तुमाटर दाइज करके रख थे यहां इसको भी अधर ने इसको पका लेंगे अब हम इसको और ढखकर टमाटर के पानी में यह सॉफ्ट हो जाएंगे टमाटर अब हम इसको बीच बीच में जाएंगे करें तक हमारी चिकन लगे नहीं और चम चलाते रहेंगे और फिर भीच बीच में डखकर इसको पका लेंगे 4-5 बिच तक कैसी पका लेना है आपको और यहां पर हमाई टमाटर जो है सॉफ्ट हो गया है तो अब हम इसके अंदर करेंगे बाकी के मसाले आप देख सकते हैं कि हमारा मसाल बहुत इच्छे सबुन गया है तो अब मैं इसके अंदर एड़ कर रही हूं यह जो हमने कूट कर रखा हुआ था लसन और अद्रफ इससे बहुत इच्छा फ्लेवर आता है और यह मुह में आते हुए भी बहुत अच् इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होगा वह राइट टाइम होता है मसाले आइड करने का उससे मसालो जाएं बहुत ही अच्छे से एकदम भून जाते हैं उसके अंदर कच्छा पन बिल्कुल भी नहीं रहता है तो यह इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे आप देख सकत कि यहां पर मैं एड़ कर रहे हूं नमक मैं हफटी स्पून एड़ कर रहे हूं आप अपनी टेस्क के अकॉर्डिंग एड़ कर सकते हैं दोस्तों फ्लेम आपको हाई रखने है कि चिकिन बहुत ही जल्दी कल जाता है और अब मैं इसके अंदर एड़ करूंगी बाकी के बच करें अगर आपको थोड़ी मीडियम ग्रेवी चाहिए जैसकी मैं बना रही हूं तो आप एक कप एड़ कर सकते हैं और अगर आपको जादा ग्रेवी पसंद है तो आप बनेना हाफ कप तक भी इसको आड़ कर सकते हैं यह बहुत ही जल्दी और जप्रट बनने वाने चिकन कड़ाई तो दोस्तों यह देखें हमारी चिकन कड़ाई तयार है और अब इसके अंदर बस कुछ फाइनल इंग्रीजिटेंट्स एड़ करने हैं आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया और यहां पर मैं एड़ कर रही हूं टीस्पून कड़ाई सूरी मेथी जो की कड़ाई की जान होती है तो यह आप ज़रूर एड़ करें इसके अंदर बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे और अब मैं एड़ करूंगी इसके अंदर जूलियंस में कटा हुआ अध्रग और हर इमिर्च थोड़े साम कानिशिंग के लिए रोक ले चीज और यमी हमारा चिकन कड़ाई बनकर तयार हुई है तो इस रमदान करीम आप ये रेसिपी जरूर प्राय करें इंशाला मैं उमीद करती हूं कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी इसी तरह मेरे चैनल को अपना प्यार और सपोर्ट दें और अगर आपको मेरी वी झाल